हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि आप लोग अपने Pendrive के transfer speed को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। मींस अगर आप लोग के पास कोई Pendrive है, उसमें आप लोग कोई फाइल कॉपी कर रहे हैं या Pendrive से computer में फाइल कॉपी कर रहे हैं और उसका transfer speed काफी स्लो है, तो इस वीडियो में आप लोग को इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन दूंगा। जैसे कि हो सकता है आप लोग के पास USB three, USB three point two का Pendrive हो, फिर भी आपको transfer speed दस या बीस एमबीपीएस देखने को मिल रहा है। तो इस वीडियो में आप लोग को जो स्टेप्स बताऊंगा उनको आप लोग फॉलो करते हैं तो आपका स्पीड काफी इंक्रीज हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने एक Sandisk का Pendrive लगाया है जो USB three point two gen one pen drive है। दोस्तों ये काफी फास्ट Pendrive होते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए मैं जब भी कुछ फाइल कॉपी कर रहा हूँ तो इसका transfer speed लगभग दस से बीस एमबीपीएस हो रहा है। तो अब हम लोग इस प्रॉब्लम का सॉल्व करते हैं जिससे transfer speed लगभग नाइन्टी टू हंड्रेड एमबीपीएस तक चल जाएगा। तो सबसे पहले आपको my computer में आना है, उसके बाद Pendrive को सिलेक्ट कीजिए और राइट क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ प्रॉपर्टीज में आना है। प्रॉपर्टीज में आने के बाद यहाँ आपको हार्डवेयर दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ अपना Pendrive सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मेरा Sandisk का Pendrive है, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको नीचे प्रॉपर्टीज दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर जनरल में ही नीचे यहाँ आपको चेंज सेटिंग्स देखने को मिलेगा, आप इस चेंज सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए। यहाँ न्यू पैनल ओपन होगा, यहाँ पर आपको पॉलिसीज दिखेगा, जनरल के बगल में पॉलिसीज है, इस पॉलिसीज पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, क्विक रिमूवल और बेटर परफॉर्मेंस। आपको यहाँ पर बेटर परफॉर्मेंस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आप लोग ओके कर दीजिए, उसके बाद यहाँ से भी ओके कर दीजिए। अब देखिए आपका ये स्टेप्स कंप्लीट हो गया। ये सब स्टेप्स करने के बाद आप जब भी इस पर कुछ फाइल कॉपी करेंगे या Pendrive से computer में फाइल कॉपी करेंगे तो इसका स्पीड इंक्रीज हो जाएगा। अभी मैं वही सेम फाइल को इस Pendrive में फिर से कॉपी करके आप लोग को दिखाता हूँ। तो देखिए अभी स्पीड लगभग 90 टू 100 एमबीपीएस तक आराम से मिल रहा है। और वीडियो के शुरुआत में आप लोगों ने देखा था कि 20 से 25 एमबीपीएस तक का ही स्पीड था। तो दोस्तों ये सब स्टेप्स फॉलो करके आप लोग अपने Pendrive के transfer speed यानी रीराइट स्पीड को काफी इंक्रीज कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए। और मैंने इस Pendrive का अनबॉक्सिंग वीडियो भी बना दिया, आप लोग वो भी देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। And that's all for this video दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।